Assalamualaikum दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं मेरे पास एक iPhone 6 आया हुआ है, ठीक है दोस्तों। तो इसका फॉल्ट आप देखिएगा, मैं अभी इसको चार्ज में लगाता हूँ, उसके बाद मैं आपको फॉल्ट दिखाता हूँ इसमें फॉल्ट क्या आ रहा है और इस प्रॉब्लम से कैसे छुटकारा पाना है वो भी आपको इस वीडियो में मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखना है और अभी तक आपने हमारे RoSe TeCh को सब्सक्राइब नहीं किया तो अब भी जाके एकदम दोस्तों सब्सक्राइब करें, क्योंकि रोज़ दोस्तों RoSe TeCh पे इसी टॉपिक पे वीडियो बनता रहता है, वो भी कंटिन्यू, ठीक है दोस्तों। तो अब हम लोग देखते हैं, देखिए इसको चार्ज में मैंने लगा दिया, ठीक है। चार्ज में लगाने के बाद पता ही होगा आपको, जब आईफोन का जो चार्ज अगर एकदम लो रहता है तो कुछ ऐसा आता है, ठीक है, यानी ये रेड बना रहता है और जैसे ये इसके अंदर चार्ज आता है तो ये ऑन हो जाता है, ऑन हो जाता है। तो अब देखते हैं इसमें क्या होता है, थोड़ा सा वेट करते हैं। हालांकि इसमें थोड़ा वेट करने के बाद ही ये अपना रिएक्शन दे रहा है, तो चलिए थोड़ा सा रुकते हैं इस जगह पे। तो अब रुकने के बाद दोस्तों मैं देखिए इसको अभी भी वेट कर रहा हूँ, अभी भी ये सेम रेड बना हुआ है, चार्जिंग का जो जगह है उस जगह पे रेड बना हुआ, आगे क्या होता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो अब देखिए दोस्तों आपको मैं दिखाता हूँ यहाँ पे थोड़ा, ये क्या हुआ दोस्तों, ये सेट ऑन हुआ है। अब चार्ज यहाँ पे जो रेड बना हुआ था वो नहीं आ रहा, इसका जो डिस्प्ले है देखिए इसका डिस्प्ले जो है ये ऐसा कुछ कलर बन रहा है, ठीक है। अब देखिए ये, ये दे, मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए कैसा कलर बन रहा है, है ना दोस्तों, ये आसमानी कलर बन रहा है ये। तो अब ये जो फॉल्ट है, मानिए ये जो फॉल्ट आपके पास आता है, अगर आपका फ़ोन आईफोन हो, iPhone 6 हो या सिक्स एस हो या कोई भी आईफोन का मॉडल हो, अगर इस तरीक़ा से वो चार्जिंग लो रहता है और जब लो होने के बाद आपका कुछ ऐसा डिस्प्ले का जो कलर है बन जाता है और आपने उसका डिस्प्ले भी चेंज करके देख लिया, मदरबोर्ड को भी आपने सर्च करके या जो भी सर्विस है आपने करके देख लिया, अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ तो ज़रूर, लेकिन हालांकि सबसे फर्स्ट ये तरीका ही आपको देखना चाहिए। अगर ऐसा प्रॉब्लम आता है तो सबसे फर्स्ट इसको आपको या तो रीस्टोर कीजिए या तो इसको अपग्रेड कीजिए, यानी इसको अपडेट करना पड़ेगा, तो आपका प्रॉब्लम इंशाल्लाह सॉल्व हो जाएगा। तो आपको इस फ़ोन को कैसे प्रॉब्लम जो आया है, मानिए जो कलर बन रहा है, इसका जो डिस्प्ले में कलर हो रहा है, चार्ज का पहले रेड बन रहा है, उसके बाद वो ऑन हो जा रहा है, एप्पल का लोगो ब्लिंक करके आ रहा है, ऑन हो जा रहा है, लेकिन जो डिस्प्ले है वो कलर होने लग रहा है, ठीक है। तो आपको ये दो फाइल का ज़रूरत पड़ेगा, जो कि आपको पता होगा I P S W dot me से आपको ये जो फाइल है ये आपको मिल जाएगा, जो लेटेस्ट वर्जन है। हालांकि मैं इसका लिंक दे दूँगा, ठीक है दोस्तों। तो ये जो iPhone 6s, ये सॉरी दोस्तों सिक्स एस नहीं है, ये सिक्स है, iPhone 6, ठीक है दोस्तों। तो आप देख सकते हैं कि ये सोलह जी बी वाला है। तो इसका जो फाइल है वो मैं डाउनलोड करके ऑलरेडी रखा हूँ, आपको भी ऐसे सेम डाउनलोड कर लेना है। तो डाउनलोड करने के लिए आपको करना क्या होगा, डिस्क्रिप्शन में जाइएगा और आपको इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट जो I P S W dot me का ऑफिशियल वेबसाइट आपको वहाँ पे जाना, वहाँ से डाउनलोड कर लेना है। उसमें आपको आईट्यून्स भी मिल जाएगा और आपको आई ओ एस जो आई ओ एस जो फाइल है वो भी आपको मिल जाएगा, जो भी मॉडल आपके पास आया है अगर सेम प्रॉब्लम है तो। तो दोस्तों ऐसा प्रॉब्लम से कैसे सॉल्व करना है तो मैंने आपको बता दिया दोस्तों कि आपको करना क्या है कि इस डिवाइस को आपको फॉर्मेट कर देना है, यानी रीस्टोर करना है अपने पीसी से।
तो देखिए चलिए कैसे करते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। अभी क्या करना है दोस्तों, इसको देखिए मैं आपको इसको चार्ज में लगाता हूँ, चार्ज सॉरी दोस्तों इसको कनेक्ट कर रहा हूँ और होम बटन को आपको लॉन्ग थोड़ा प्रेस करके रखना है, यानी इसको आपको कनेक्ट करना है। कनेक्ट कैसे करना आपको तो पता ही होगा दोस्तों कि होम जो बटन होता है उसको प्रेस करके रखना है और यूएसबी से प्लग कर देना है। तो आपका देखिए जो यहाँ पे देखिए ऐसा कुछ रिएक्शन देगा, पीसी में आपका रिएक्शन देगा। और आपको पता ही होगा दोस्तों कि अगर आप आईफोन अगर आपने अभी तक फ्लश नहीं किया है या रीस्टोर करना नहीं आता तो आपको इस वीडियो में ये भी सीखने को मिल जाएगा। हालांकि RoSeTeCh पे आपको दो तीन चार वीडियो आईफोन को लेके होगा कि कैसे उसको फ्लश किया जाता है या रीस्टोर किया जाता है, पैटर्न पिन पासवर्ड जो भी लॉक लगा रहता है तो कैसे किया जाता है, इसका भी वीडियो RoSeTeCh पे है बना हुआ। तो अभी आप देख सकते हैं कनेक्शन यहाँ पे ये बता रहा है कि थोड़ा वेट करते हैं, चलिए कोई बात नहीं, थोड़ा सा वेट कर लेते। कभी-कभी ये सर्वर का कुछ प्रॉब्लम करता है या तो फिर आपके पीसी में इंटरनेट का कुछ प्रॉब्लम करता होगा या सर्वर से ये जो टूल है वो कनेक्ट नहीं होता हो पाता होगा, तो ये सब थोड़ा सा समय लगता है कभी-कभी, तो थोड़ा सा आपको वेट कर लेना दोस्तों, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया अगर आपका जो फ़ोन है वो ब्लिंक में भी है, जैसा भी मूड में कोई बात है, अगर ब्लिंक में ही वो जो कलर जो आसमानी कलर जो बना हुआ था और वो ऐसा कलर में ही वो ब्लिंक बना हुआ है, कोई बात नहीं, आपको उसी ज-, उसी दरमियान में आपको डाटा से कनेक्ट कर देना है। कनेक्ट करने के बाद कुछ ऐसा आपको आएगा, ठीक है। अब आपको इस जगह पे अपडेट है और रीस्टोर है, तो हम लोग को करना क्या, माउस को ले जाना है, ठीक है। माउस को ले जाकर जो अपडेट का जो रीस्टोर का जो दोस्तों है उस पर आपको प्रेस करना है और शिफ्ट बटन को, जो शिफ्ट जो आपका कीबोर्ड है शिफ्ट, उसको प्रेस करके देखिए जो शिफ्ट है ये देखिए शिफ्ट को आपको प्रेस करके चाँप के रखना है और अपने माउस से इसमें रीस्टोर में क्लिक कर देना है, ठीक है। आप ऑलरेडी फाइल डाउनलोड कर चुके हैं तो अगर आपको ऑनलाइन करना है तो ऑनलाइन भी डायरेक्ट कर सकते हैं, इसमें हालांकि टाइम बहुत लगता है दोस्तों, लेकिन आपको जैसे मैंने बताया पहले आप फाइल डाउनलोड कर लीजिए आईफोन की ऑफिशियल वेबसाइट से I P S W dot me से डाउनलोड कर लीजिए। उसके बाद आप शिफ्ट को प्रेस करके रखिए, रीस्टोर में क्लिक कर दीजिए, तो डायरेक्टली आपको जो इसका लोकेशन है वो निकल जाएगा और जिस भी लोकेशन में आप फाइल रखे हो उस जगह पे दे दीजिए, यह स्ट्राइक करेगा। ये देखिए स्ट्राइकिंग सॉफ्टवेयर लिखा हुआ है, ये थोड़ा सा टाइम लेगा, उसके बाद आपका जो फ़ोन है वो रीस्टोर का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाएगा। और उसके बाद देखते हैं कि अपना जो फंडा था यानी अपना जो डिस्प्ले का जो कलर हो रहा था वो कलर जो प्रॉब्लम जो आ रहा था, जो भी प्रॉब्लम आ रहा था वो जो डिस्प्ले में आप देख रहे थे जो प्रॉब्लम आ रहा था उससे कैसे निजा, निजात पाना, यानी इस प्रॉब्लम से कैसे छुटकारा पाना है। तो जाहिर सी बात है मैंने आपको बता दिया इसको रीस्टोर करेंगे तो हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट दोस्तों इस टाइप का अगर प्रॉब्लम आपके पास आता है तो आपका सॉल्व हो जाएगा। तो आपने देखा प्रिपेयरिंग आईफोन फॉर रीस्टोर बता रही है और उसके बाद देखिए आपका फ़ोन क्या करेगा, ये देखिए एप्पल का लोगो आएगा, ये देखिए ऐसा एप्पल का लोगो आएगा और इस जगह पे रीस्टोर होना स्टार्ट हो जाएगा। तो अभी आपको ये देखने से भी समझ में आता होगा कि दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम था, देखिए डिस्प्ले का प्रॉब्लम हालांकि नहीं है, मदरबोर्ड का भी प्रॉब्लम नहीं है, ये आपको समझ में आ गया होगा। फ्लशिंग जो स्टार्ट हुआ इसी दरमियान आपको समझ में आ गया होगा कि ये जो प्रॉब्लम आता है वो आपको शायद तकनीकी प्रॉब्लम से या तो सॉफ्टवेयर ऑल्ट हो जाने से आता होगा या फ़ोन में कुछ ऐसा तकनीकी प्रॉब्लम से, सॉफ्टवेयर में कुछ तकनीकी प्रॉब्लम से ऐसा कुछ होता है, यानी डिस्प्ले ब्लिंक आने लगता है। तो अगर ऐसा प्रॉब्लम आपके पास आता है तो जैसे मैं किया हूँ, यानी आपको रीस्टोर करना है डिवाइस को, जो आईट्यून्स से आपको रीस्टोर कर लीजिए, आपका जो प्रॉब्लम है वो हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। लेकिन मैं ऐसा नहीं है दोस्तों आपको वीडियो को शुरू से लास्ट तक दिखाऊंगा, ऑन करके सेट को दिखाऊंगा कि वाकई में जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ या नहीं। तो आपको पता ही होगा दोस्तों कि ये जो रीस्टोरिंग होता है, जो आईफोन को रीस्टोर किया जाता है या किसी भी डिवाइस को, चाहे वो सैमसंग हो, ओप्पो, रियलमी, जो भी हो डिवाइस, उसको जब हम लोग फ्लश करते हैं तो फ्लश करने में थोड़ा सा जो प्रोसेस है वो लंबा होता है, थोड़ा सा समय लगता है। तो इस दरमियान वीडियो के साथ एकदम बने रहना है, सस्पेंस रखना है थोड़ा सा दोस्तों, क्योंकि ऐसा नहीं है दोस्तों कि बस लिया दिया देखा चले गया, ऐसा कुछ नहीं है। वीडियो को आपको आराम से देखना है, ठीक है। और कैसे कैसे मैं क्यों, हालांकि कहीं कहीं मुझे लग रहा है कि इस जगह में वीडियो को स्टॉप करना चाहिए, मैंने स्टॉप भी किया और वीडियो को शॉर्टकट में दिखाने की कोशिश किया आपसे, फिर भी ये ग्यारह मिनट के आसपास का वीडियो बन रहा है दोस्तों। तो ये देखिए मेरा जो फ़ोन है वो हो चुका है, यानी जो फ्लशिंग था, रीस्टोर था दोस्तों, वो हो चुका है। मेरा फ़ोन रीस्टोर कंप्लीट हो चुका है और ऑटोमेटिक जो मेरा फ़ोन है वो ऑन हो रहा है। अब देखिए इस जगह पे जब ये रीस्टोर होगा तो फिर एक यहाँ पे लाइनिंग चलेगा, यानी डिस्प्ले पे एक और लाइनिंग आपका चलेगा। अब हालांकि आपका पीसी का काम हो गया ख़त्म दोस्तों, पीसी ने अपना काम कर दिया, अब आपका फ़ोन अपना काम कर रहा है, यानी फ़ोन में जो भी पार्टीशन है, जो भी कुछ है, उसको वो रीस्टोर कर रहा है इसमें। लेकिन दोस्तों एक बात है, बहुत सारे भाई ये बोलते हैं सर मेरा डाटा लॉस हो गया, मेरा डाटा लॉस हो गया। तो भाई हम लोग रीस्टोर कर रहे हैं, रीस्टोर का मतलब ही वही होता है डाटा को हटा देना, यानी जो भी डाटा है उसको डिलीट कर देना, रीस्टोर का मतलब ही होता है। मैं ये नहीं बता रहा हूँ दोस्तों कि हम लोग बैकअप कर रहे हैं, बैकअप नहीं कर रहे हैं, हम लोग रीस्टोर कर रहे हैं, फ्लश कर रहे हैं उसको, यानी जो भी पार्टीशन, पार्टीशन इसमें था हम लोगों ने उसे फॉर्मेट किया, डिलीट किया, ठीक है दोस्तों। तो आपका रीस्टोर ही होगा जो भी आपका सामान है इसके अंदर में। अगर फ़ोन को आपको बचाना है तो जाहिर सी बात है फिर इसे फॉर्मेट करना होगा, अगर बचाना नहीं है तो फिर रहने दीजिए वैसे ही, यानी आप कुछ मत कीजिए, फिर बच जाएगा आपका, लेकिन आपका प्रॉब्लम तो जैसा वैसे ही रहेगा। तो अगर फ़ोन को आपको ठीक करना है तो रीस्टोर करना होगा कंपलसरी दोस्तों, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आईफोन ले रही है, तो ये जो टूल है वो डिटेक्ट कर रहा है कि आपका फ़ोन ऑन हो रहा है या होने वाला है, जो भी है वो डिटेक्ट कर रहा है। लेकिन अपने को उधर नहीं देखना, हम लोग को अपने डिवाइस पे, फ़ोन पे देखना है कि जो अपना फ़ोन का जो काम है, यानी जो ब्लिंक हो रहा था डिस्प्ले, हम लोगों ने देखा कि उस दरमियान जो आसमानी कलर बन रहा था, ब्लिंक हो रहा था, तो इस टाइप का जो अगर प्रॉब्लम आता है तो वो सॉल्व हुआ या नहीं, इस वीडियो में हम लोग देखते हैं कि सॉल्व हुआ या नहीं। अगर अगर आपका भी होता है तो जाहिर सी बात है, ये देखिए मेरा फ़ोन यहाँ पे बता रहा है welcome to new phone use, यहाँ पे ये बता रहा है, और मेरा फ़ोन यहाँ पे यूज़ होने के लिए ये बता रहा है कि आपका तैयार है फ़ोन, और फ़ोन में जो भी है क्लाउड वगैरह भी लॉक नहीं आया है। अगर आपका क्लाउड है तो जाहिर सी बात आपका खुद का फ़ोन है तो बहुत ही छोटी सी बात है, क्लाउड तो आपको पता होगा। जैसे हम लोग नॉर्मली गूगल अकाउंट को साइन इन करते हैं, वैसे आपको इसको क्लाउड लगा हुआ है तो आपका क्लाउड को साइन इन कीजिए तो आपका फ़ोन इसलिए बाईपास हो जाएगा। यानी जो भी अकाउंट में है लगा हुआ, जो भी फ़ोन आपका रुका हुआ है, एक्टिवेशन पे रुका हुआ, वो आपका एक्टिवेशन हो जाएगा। अगर आपको इसका पता ही नहीं है तो फिर लेके झेलिए, कोई बात नहीं है, इसको लेके झेलिए, क्योंकि भाई ये आईफोन है, आईफोन का तो कुछ पावर होना चाहिए ना, है ना। और बाईपास का वीडियो बहुत सारा आपको मिलेगा भी, लेकिन बाईपास जो है वो सक्सेस नहीं है, क्योंकि उसमें जो सिम जो है वो वर्क नहीं करता है नॉर्मली यूज करने के लिए, ठीक है। तो आपका फ़ोन आप देख सकते हैं कि जो मेरा फ़ोन था उस टाइम में क्या हो रहा था दोस्तों, इससे पहले आपने देखा कि उस दरमियान क्या हो रहा था कि मेरा जो फ़ोन है वो ब्लिंक हो रहा था, है ना, ब्लिंक हो रहा था। लेकिन अब जो है फ़ोन आप देख सकते हैं कि मैं होम स्क्रीन में जाने की कोशिश कर रहा हूँ, यानी इसका जो सेटअप है वो भर रहा हूँ, जो भी इस पर स्क्रीन पर आया हुआ है सबको भर के आगे की तरफ मैं जा रहा हूँ। तो आपने देखा दोस्तों कि कैसे हम लोगों ने इस प्रॉब्लम से इस प्रॉब्लम का सॉल्व किया। और वीडियो अगर ज़रूर बताइएगा वीडियो कैसा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो अब भी हमारे चैनल को जाके सब्सक्राइब करिए, क्योंकि दोस्तों RoSe TeCh पे इसी टॉपिक पे वीडियो बनता रहता है। अगर आप ऐसा प्रॉब्लम को सॉल्व करने अगर आप मार्केट में जा रहे हैं लेकर, तो मार्केट में मेरे हिसाब से अगर किसी भी शॉप में, किसी में दुकान में या कहीं पे भी लेके आप जाते हैं तो या सर्विस सेंटर लेके जाते हैं कहीं भी, तो आपका हज़ार पंद्रह सौ मेरे हिसाब से खर्चा हो जाएगा। लेकिन आप खुद से इस ट्रिक को करते हैं तो फ्री में करके जाइएगा। बस मैं आपको बता दिया हूँ, जैसे बताया हूँ वैसे करना है। खैर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, thank for watching RoSe TeCh.